हेलो फ्रेंड्स, आजकल गर्मियाँ आना शुरू हो गई हैं, समर स्टार्ट हो गया है। तो समर में अक्सर हमने देखा है जॉन्डिस के, वायरल हेपेटाइटिस के केसेस बढ़ते हैं, पेशेंट्स आना चालू हो जाते हैं। इसलिए हमने सोचा आज एक एजुकेशनल वीडियो इसके बारे में हम बना रहे हैं, जिसमें हम देखेंगे कि जॉन्डिस जो समर में जॉन्डिस होता है वो क्यों होता है और उससे हम कैसे बच सकते हैं, उसके क्या सिम्टम होते हैं और उसके लिए हम बेस्ट क्या कर सकते हैं। जॉन्डिस मतलब Liver का इन्फेक्शन, Liver में स्वेलिंग, Liver में प्रॉब्लम आना, जिसके कारण आंखों में पीलापन आता है या पेशाब पीला होता है, जिसको हम पीलिया बोलते हैं या जॉन्डिस बोलते हैं। जॉन्डिस के कारण, पीलिया के कारण कई सारे हैं। कभी-कभी आप कोई दवाई खाते हैं उससे भी जॉन्डिस होता है, कोई एंटीबायोटिक खाते हैं उससे भी जॉन्डिस होता है, या कोई हेवी मेडिसिन चलता है कई बार कैंसर रिलेटेड या कोई ऐसी चीज़ें रिलेटेड, उससे भी होता है। कभी जॉन्डिस का कारण होता है बाइल डक्ट, जो हमारा Gallbladder के साथ डक्ट जुड़ा रहता है, या Pancreas की कुछ प्रॉब्लम्स आती हैं जिसको ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस बोलते हैं, या पित्त की थैली के आगे रास्ते की नलकी में स्टोन फंस जाता है तो इसको ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस बोलते हैं। या कोई अल्कोहल पीता है, शराब पीने से उसमें भी जॉन्डिस होता है। तो जॉन्डिस के, पीलिया के कई सारे कारण हैं। इसमें से जो हम आज बात करेंगे, जो अक्सर समर सीज़न में वायरल हेपेटाइटिस, जिसको Hepatitis A और हेपेटाइटिस ई बोला जाता है, इसके कारण जॉन्डिस होता है। तो ये होता क्यों है? ये Hepatitis A और E virus contaminated food, water, पानी या खाने से हमारी बॉडी में आते हैं, intestines में जाते हैं, फिर वहाँ से जाके Liver में because of circulation, blood circulation और पोर्टल सर्कुलेशन करके कुछ अंदर हमारे नसें होती हैं जो intestines को Liver से जोड़ती हैं, और ये Liver में जाके बैठ जाते हैं और वहाँ मल्टीप्लाई करके Liver में इन्फ्लेमेशन, सूजन देना चालू करते हैं। इसके बाद बुखार आना शुरू होता है, आंखों में पीलापन आना शुरू होता है, वीकनेस लगती है, भूख कम होती है और जनरलाइज फैटीग जिसको बोलते हैं, कमज़ोरी वगैरह आदमी को लगता है और लगता है कि कुछ ठीक सा नहीं हो रहा। अब ये हमें याद रखना है कि जब हमने ये खाया या पिया बाहर का ऐसा कुछ, उससे लेके जब जॉन्डिस आता है उसमें कई बार दो से तीन हफ्ते भी निकल जाते हैं। तो कई बार हमें ध्यान ही नहीं रहता कि हमने कुछ बाहर कुछ खाया था या हमने कुछ ऐसा स्ट्रीट फूड खाया था और वो कैसे हो गया। तो जब ये Liver में जाता है, सूजन देता है, इन्फ्लेमेशन देता है और ये सब सिम्टम आते हैं। फिर मरीज़ हमारे पास आता है, डॉक्टर के पास आता है, तो कुछ बेसिक टेस्ट हम करते हैं। पहले तो हिस्ट्री में होता है, भाई आपने कोई दवाई खाई, कोई एंटीबायोटिक खाया या कोई ऐसी चीज़ खाई या बाहर का कोई स्ट्रीट फूड खाया, डॉक्टर ये सब पूछेगा आपसे। फिर कुछ सिंपल टेस्ट होता है, Liver फंक्शन टेस्ट LFT, वो किया जाता है या अल्ट्रासाउंड किया जाता है। तो इसमें क्लियर होता है कि हाँ जी वाकई में जॉन्डिस है।
अब जब एक बार पीलिया या जॉन्डिस हो गया, फिर उसमें आगे क्या करना है? इसको बेसिकली सेल्फ लिमिटिंग डिसऑर्डर बोलते हैं। ये जो Hepatitis A और हेपेटाइटिस ई है, ये सेल्फ लिमिटिंग है, मतलब ये Liver बॉडी खुद ही क्लियर करता है ओवर पीरियड ऑफ टाइम, लेकिन इसमें कई बार तीन चार छः हफ्ते लगते हैं। ये ग्रेजुअली पहले धीरे धीरे बढ़ेगा जॉन्डिस, फिर एक प्लेटू आता है, रुकता है ये, फिर ये धीरे धीरे कम होगा। इसीलिए इसमें चार से छः हफ्ते, तीन चार हफ्ते का टाइम बोला जाता है मरीज़ को कि आपको इतना टाइम लगेगा। इसका कोई टैबलेट, कोई एंटीवायरल, कोई एंटीबायोटिक नहीं है। तो डॉक्टर क्या काम करता है या कभी-कभी वो एडमिट करता है ऑब्जर्वेशन के लिए, जब उनको लगता है कोई कॉम्प्लिकेशन टाइप हो रहा है, कॉम्प्लिकेशन मतलब वीकनेस हो रही है, खाना डाइजेस्ट नहीं हो रहा या कमज़ोरी आ रही है, चक्कर आ रहा है, तो मरीज़ को कई बार ऑब्जर्वेशन के लिए हॉस्पिटलाइज भी किया जाता है सिस्टम को सपोर्ट करने के लिए। बिकॉज़ क्योंकि ये एक सेल्फ लिमिटिंग डिसऑर्डर है, ये खुद ही ठीक होता है। इस बार इसीलिए कई बार मरीज़ इसको जड़वाने के लिए चले जाते हैं कि या आप फलाना जगह जाइए, फलाना जगह जाइए, इसको जड़वा लीजिए। वो जड़वाने से कुछ नहीं होता है, ये बेसिकली सेल्फ लिमिटिंग है। अब जड़वाएंगे नहीं जड़वाएंगे ये तो धीरे धीरे कम हो ही जाएगा। इसलिए ये जड़वाने वगैरह के प्रोसेस में हमें नहीं जाना चाहिए, क्योंकि कभी-कभी ऐसा भी जॉन्डिस होता है जो मैंने बोला, जो Hepatitis A और ई को छोड़ के, सेल्फ लिमिटिंग जॉन्डिस को छोड़ के, पीलिया को छोड़ के और भी कारण है जो मैंने शुरू में बताया। कई बार कैंसर टाइप भी कुछ प्रॉब्लम अंदर पड़ रहा होता है और मरीज़ बस जड़वाने जड़वाने में लगा रहता है। तो कभी भी अगर लगे जॉन्डिस लंबा हो गया, ज़्यादा खिंच गया, आराम नहीं आ रहा है, बॉडी वेट कम हो रहा है, कमज़ोरी हो रही है, भूख ख़त्म हो गई है, तो आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाके इसका जांच कराना चाहिए, कहीं ये किसी और प्रकार का जॉन्डिस तो नहीं है। जब जॉन्डिस हो गया उसके बीच में खाना पीना आपको हल्का रखना पड़ेगा, ज़्यादा ऑयली फ्राइड ये सब चीज़ें नहीं लेनी है, सादा घर का खाना खा सकते हैं, रेस्ट पे रहना है, जूस ज़्यादा लेने हैं, ग्लूकोज वाटर लेना है, या साफ़ शुगर केन जूस कई बार मरीज़ पूछते हैं वो ले सकते हैं। हाँ, आप ले सकते हैं, लेकिन वो साफ़ तरीके का होना चाहिए, वो कंटेमिनेटेड नहीं होना चाहिए। कई बार मरीज़ जॉन्डिस हो गया, फिर बाहर कहीं ठेले वेले पे वो जूस पी लेते हैं, शुगर केन जूस जो साफ़ नहीं होता है, उससे फिर दोबारा जॉन्डिस हो जाता है। तो इसमें रेस्ट करना, रिलैक्स रहना और Liver को धीरे धीरे टाइम देना ठीक होने के लिए। एक और विशेष बात आपको याद रखनी है, हेपेटाइटिस ई जो है, बाई चांस अगर कोई प्रेग्नेंट लेडी है, किसी के पेट में बच्चा है, तो हेपेटाइटिस ई विद प्रेगनेंसी एक बहुत ही सीरियस मैटर होता है। ये प्रॉब्लम करता है, कई बार प्रेग्नेंट लेडी में रिस्क हो जाता है, मोर्टेलिटी, सेहत ख़राब होने का, बच्चे पे ख़राब इफेक्ट, उसका रिस्क होता है। तो हेपेटाइटिस ई विद प्रेगनेंसी के बारे में आपको बहुत विशेष ख्याल रखना है, तुरंत Liver के स्पेशलिस्ट से मिलना है और अपने गायनाकोलॉजिस्ट से मिलना है और तुरंत उसका ट्रीटमेंट शुरू करना पड़ता है। कभी-कभी मरीज़ को हॉस्पिटलाइज भी करना पड़ता है।
बचने का तरीके क्या है? बचने का तरीका यही है कि आप बहुत ही कंटेमिनेटेड स्ट्रीट फूड वगैरह, ओपन जो खाना होता है जिस पे ढक्कन नहीं लगा रहता है, या कंटेमिनेटेड हाथ है, प्लेट है, चम्मच है, वो धोए नहीं गए हैं, पानी साफ़ नहीं है, गलत तरीके से रखा गया है, इस सब से हमें बचना है। और Hepatitis A का वैक्सीन अवेलेबल है, वो भी आप कर सकते हैं। हेपेटाइटिस ई का वैक्सीन नहीं है, इसलिए उसमें बचाव ही ठीक है। तो फ्रेंड्स, समर आने वाला है, मैं यही सजेस्ट करूँगा कि आप अपने Liver का ख्याल रखिए, खाने पीने का ख्याल रखिए और कभी भी ऐसा कुछ दिक्कत लगे तो तुरंत नज़दीकी डॉक्टर से मिल लीजिए। Thank you very much. नमस्कार, मैं doctor Manish Kak, consultant gastroenterologist, Manipal hospital, Ghaziabad. Thank you.